नमस्कार दोस्तों, मैं सतपाल वर्मा HSAS अपने YouTube channel SP talks में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जो हमारी कैशबुक की सीरीज चल रही है SS के पार्ट 1 के पाँचवें पेपर की PWD account की, उसी सीरीज में हम आगे आज की चर्चा करेंगे कैशबुक पर। जो पिछले एपिसोड में हमने PFR का जो हम चैप्टर 2 कर रहे थे, 2.2 रूल चल रहा था हमारा और उसका सब रूल 4 कर लिया था हमने। आज हम उससे आगे रूल 5 की चर्चा करेंगे।
देखिए दोस्तों, आप अपने स्क्रीन पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये आप जो पिछले एपिसोड था उसकी कंटिन्यूटी है। ये PFR का रूल 2.2 का हमने सब रूल 4 कर लिया था, उसके नोट 2 भी कर लिए थे। अब हम आज करेंगे सब रूल 5 से शुरू। इसमें PIT का वर्णन है, लिखा है when government money in the custody of a government officer are paid into treasury or bank, the head of office making such payment should compare the treasury offices or bank's receipt on the challan or in his passbook with the entry in the cash book before attesting it. के जो ऑफिसर जिसकी कस्टडी में कैश है, वो उस ये जो कैश रिसीप्ट होता है, रेवेन्यू रिसीट हो या अदर काइंड ऑफ रिसीट हो, वो पैसा खर्चे में नहीं शामिल किया जाता। मैंने पीछे बताया था आपको, वो सारा का सारा पैसा ट्रेजरी में जमा करवाया जाता है और उसको बोलते हैं PIT, payment into treasury classify करते हैं। और उसी के बारे में कहा कि वो पैसा सारा का सारा जो जमा करवाएगा वो ट्रेजरी के चालान से या बैंक की जो रिसिप्टेड चालान मिलता है बैंक से, उससे वो उसका मिलान करेगा, कंपेयर करेगा, या बैंक की जो पासबुक है उससे एंट्रियां उसकी कैशबुक के साथ मिलान करेगा, तभी उसको अटेस्ट करेगा। एंड सेटिस्फाई हिमसेल्फ, अपने आप को संतुष्ट करेगा क्या, that the amount have been actually credited into treasury और बैंक, के वो सारा पैसा खजाने में या बैंक में जमा हो गया, ताकि कल को किसी प्रकार की मिसअप्रोप्रिएशन या इरेगुलरिटी ना देखने को मिले। और by the 15th of every month he should obtained from the treasury a consolidated receipt for all remittances made during the previous month which should be compared with the posting in the cash book. के पिछले महीने में जितनी भी उसने रेमिटेंसेज कराई थी ट्रेजरी बैंक में, उनकी सारी की सारी अगले महीने की 15 तारीख तक वो खजाना दफ्तर से एक कंसोलिडेटेड रिसीट लेगा, इसको हम बोलते हैं CTR, consolidated treasury receipt. ये ट्रेजरी अफसर एक सर्टिफिकेट के रूप में देता है कि फलां ऑफिसर के द्वारा फलां मंथ में टोटल इतने रुपए जमा करवाए गए खजाने में, और उस रसीद के द्वारा वो अपना सारा का सारा पोस्टिंग जो Cash Book में उसने की है उसकी मिलान करेगा। The consolidated treasury receipt furnished by the accountant general should be sent to the head of office or gazetted officer nominated by him by name and he should watch for the same. और ये जो ट्रेजरी ऑफिसर एजी को भेजी हुई CTR की कॉपी जो देगा वो उस हेड ऑफ ऑफिस के नाम देगा या कोई और गजेटेड ऑफिसर जो उसके द्वारा नॉमिनेट किया गया है उसको देगा। और the head of office should also arrange that such letter are really opened by the himself or by officer nominated by him. तो ये दोस्तों PIT थी कि जो पैसा रिसीट हुआ उसकी PIT कैसे कराते हैं। आगे कहा है एन एरेजर, ध्यान देना इस बात पे, एरेजर और ओवरराइटिंग ये दो शब्द आए हैं, एक ओवरराइटिंग का एक एरेजर। एरेजर का मतलब होता है मिटाना, रब करना, और ओवरराइटिंग का होता है कि एक बार लिखने के ऊपर दोबारा गुचमुच कर देना। तो ये दोनों अलाउड नहीं है। एन अरेजर और overwriting of any entry once made in the cash book is strictly prohibited, प्रतिबंधित है सख्ती से। ना तो आप इरेज करेंगे किसी भी एंट्री को और ना ही आप उसको ओवरराइट करेंगे। लेकिन यदि कहता है if a mistake is discovered, यदि कोई ऐसी गलती पाई जाती है, it should be corrected by drawing a pen through the incorrect entry and inserted the correct one in red ink between the lines. यदि ऐसा हो जाता है तो आप क्या करेंगे, पहले वाली को स्ट्रक कर देंगे और उन दोनों के बीच में, दोनों लाइनों के बीच में, ऊपरली और नीचे वाली लाइनों के बीच में इंसर्ट कर देंगे, ऐड कर देंगे जो कुछ आप उसको करेक्ट करना चाहते हैं, करेक्ट एंट्री को। And the head of office should initial every such correction and invariably date his initial. और उनको वो अटेस्ट करेगा करेक्शन को, कौन है, हेड ऑफ ऑफिस, और अपनी डेट भी डाल लेगा इनिशियल के साथ। A government officer who handle government money should not except with the special sanction of the head of office. कि कोई भी गवर्नमेंट ऑफिसर जो के रकम को हैंडल कर रहा है बिना अपने हेड ऑफ ऑफिस की स्पेशल सैंक्शन की बिना be allowed to handle also in his official capacity money which does not belong to the government। बिल्कुल भी इजाजत ना दे उसको उस रकम को हैंडल करने की जो सरकार के से संबंधित नहीं है, अर्थात प्राइवेट मनी इन्वॉल्व नहीं करेगा। Where under any special sanction a government officer deals with the both government and non-government money in his official capacity, the government money should be kept in cash box separate from the non-government money, and the transaction relating to the latter should be accounted for in separate set of book pertaining to the public account of state। यदि ऐसा करने को उसको कहा जाता है गवर्नमेंट के आदेश से कि private money, non government office, non government money और गवर्नमेंट मनी दोनों आप हैंडल करें तो उन दोनों का लेखा जोखा अलग होगा और उनका रखना भी अलग होगा। अर्थात सरकारी रकम को कैश बॉक्स के बीच में रखेगा सेपरेटली और नॉन गवर्नमेंट मनी को की जो ट्रांजैक्शन है वो अलग से रखेगा, दूसरे किताब में रखेगा, सेम कैश बुक में नहीं रखेगा। The employment of peon to fetch or carry money should be discouraged, कि पीएन के द्वारा रकम का ले जाना या लाना वो बिल्कुल भी डिस्करेज किया जाता है, अर्थात उसको उत्साहित नहीं किया जाता है। अर्थात कहने का भाव यह है कि किसी भी पीएन के द्वारा ना पैसा भेजा जाए ना पैसा मंगवाया जाए। आजकल तो खैर होता नहीं क्योंकि ईपीएस सिस्टम से पेमेंट हो रही, पैसा तो आता जाता नहीं है, ये पुरानी बातें हैं। The duties imposed clause 2 to 4 of this rule on the head of office may entrusted to a subordinate gazetted officer। कहता है जी वो अपने सिर्फ gazetted officer को ही ड्यूटी दे इस प्रकार का करने की, किसी और को नहीं। The counting should be made on the last working day each month immediately after closing of cash account of the month, but where this is not possible the cash balance may be counted on the first working day of the following month before any disbursement is made on the date। तो ये दोस्तों एक ये सारी की सारी जो रूल की प्रोविजन है, ये कैश बुक कैसे लिखी जानी है, कैसे मेंटेन करनी है, उस बारे में सारी प्रावधान चल रहे हैं कि लास्ट वर्किंग डे को अपनी कैश बुक क्लोज करनी है प्रत्येक मंथ के immediate after closing the cash book of the month। लेकिन कहता है जहां ऐसा संभव ना हो, अर्थात लास्ट वर्क जो है last working day of the month, मान लो छुट्टी है, संडे है, तो कैसे करोगे, या कोई और कारणवश नहीं कर पाए तो अगले दिन सवेरे ही पहले आते सार आप ये काम करेंगे, अर्थात कैश बुक क्लोज करेंगे और काउंट करेंगे डिसबर्समेंट से पहले। कहने का भाव यह है कुछ भी अगली ट्रांजेक्शन करने से पहले, कोई भी पेमेंट भुगतान या प्राप्ति करने से पहले, डिसबर्समेंट करने से पहले आप ये अपनी कैश बुक क्लोज करेंगे।
The periodical verification of cash in government treasury and sub treasuries is governed by the rule in subsidiary treasury rule. के periodical जो ये ट्रेजरी और सब ट्रेजरी की है वो हमारे से ताल्लुक नहीं रखती, वो ट्रेजरी रूल की है, ट्रेजरी का फंक्शन है, वो करेंगे। Cash drawn on pay, travelling allowance and contingent bill of the establishment and undisbursed balance thereof should be not be mixed with the permanent advance in the case of civil department and the regular cash balance of the public work department. कि जो ये कैश है किसका, पे के मामले में ड्रा किया है, टीए के मामले में ड्रा किया है, सीधा ट्रेजरी से आया है या कंटीजेंट बिल ड्रा किया है, किसका, स्थापना का, एस्टेब्लिशमेंट का, स्टाफ का, और पिछले महीनों का कोई अनडिसबर्स्ड अमाउंट पड़ा है, बैलेंस पड़ा है, तो वो आप किसमें, परमानेंट एडवांस में या जो आपकी दूसरा एडवांस कैश है वो कैश बैलेंस उसमें PWD B&R में या पब्लिक हेल्थ में, इरिगेशन में, वहां आप ये मिक्सअप नहीं करेंगे। किसके साथ, वर्क्स के साथ। जो वर्क्स का है मेन चेस्ट और सब चेस्ट को आप उसमें मिक्सअप नहीं करेंगे। In offices having once more than one chest, the actual balance of cash in each chest should be counted simultaneously. किन्हीं मामलों में दो चेस्ट हैं, एक सब चेस्ट है कहीं पे और एक मेन चेस्ट है, दो दो चेस्ट भी होते हैं, तो कहता है दोनों का अलग अलग काउंट करना है। In the case of subordinate offices at out station, the head of office और any other gazetted of government employee named by him will count it whenever he may visit them. और दूसरे दफ्तरों में जहां पे सबॉर्डिनेट ऑफिस है या आउट स्टेशन पर कहीं चेस्ट रखी हुई है, वहां पे केवल गजटेड गवर्नमेंट एम्प्लॉय जाएगा। कहने का भाव यह है नॉन गजटेड एम्प्लॉय को कैश के मामले में पावर नहीं दी गई, केवल गजटेड गवर्नमेंट एम्प्लॉय ही कैश को हैंडल करेंगे। जो नॉन गजटेड है उनके असिस्टेंस के लिए लगाए हैं, जैसे कि असिस्टेंट SDC हैं PWD B&R में या पब्लिक हेल्थ में, इरिगेशन में या डिवीजन ऑफिस में डिप्टी सुपरिटेंडेंट हैं, वो ऐसा नहीं करेंगे, वो केवल कैश बुक ही लिख सकते हैं। At the close of the day, while sign cash book, the head of office should see that departmental receipt collected during the day, the utilization of which toward expenditure strictly prohibited. कहा ना कि रूल 7 में के प्रोहिबिटेड है, कोई भी प्राप्ति आप खर्चे में शामिल नहीं करेंगे बशर्ते वो सारी की सारी PIT होंगी। Of the Punjab Treasury rule are credited into the treasury on the same day, कि वो सारी प्राप्तियां सेम डे में आप ट्रेजरी में जमा करवाएंगे। यदि आप सेम डे में नहीं करवा सकते, कोई मान लो शाम को 4 बजे प्राप्ति हुई आपको या शाम को 5 बजे प्राप्ति हुई, तो सेम डे में कैसे जमा कराना है कि बैंक तो बंद हो चुके हैं, ट्रेजरी भी क्लोज होने जा रही है, तो आप क्या करेंगे, ऑन the morning of the next one day at the latest and that there is a corresponding entry on the payment side of the cash book। कि जब आप अगले दिन तुरंत कर लेंगे, कब? जब आपकी लास्ट एंट्री हो चुकी है पेमेंट की, उसके तुरंत बाद करेंगे। The consolidated treasury receipt furnished by the treasury officer should be sent to the head of office or gazetted officer nominated by him. Name he should watch for the same. और जो उसकी आप CTR लेंगे, कंसोलिडेटेड ट्रेजरी सीट लेंगे किसका, PIT की, वो आप अपने गजेटेड अफसर को भेज देंगे या हेड ऑफ ऑफिस को भेज देंगे जो नॉमिनेट, जो इसके लिए काम कर रहा है, जो इसको वॉच कर रहा है। The head of office should also arrange that such letter are really opened by him. और वो उसको अरेंज करेंगे। कौन है? Head of office. आगे चेक के बारे में कहा है, when a cheque is drawn by an officer in favour of self or order, जो कैश लाने के लिए सेल्फ के चेक काटे जाते हैं, सेल्फ और ऑर्डर के, टू रिप्लेनिश कैश, कैश के बदले लेने के लिए, अर्थात चेक से पैसा लाना है, कहां से? ट्रेजरी से। For cash chest its amount should at once be entered at receipt side. जैसे आप चेक काटेंगे आप तुरंत उसकी एंट्री करेंगे बोथ साइड में। कैसे? पहले चेक ड्रॉन कर लिया पेमेंट साइड में और रिसीट साइड में तुरंत एंट्री कर लेंगे। अभी बेशक आपके चेक आपके हाथ में है, ये नियम है कि आप दोनों साइड की एंट्री करके फिर आप जाएंगे ट्रेजरी में उसको लेने के लिए, क्योंकि वो गुम हो सकता है आपके हाथ में से चेक, इसलिए जिम्मेवार आपको ठहराया गया है। And this entry must not be delayed until the money has been received. और ये मत सोचें कि पैसा आने के बाद एंट्री करूंगा मैं इसकी, या मैं एंट्री करूंगी, ये तो आपको एंट्री उसी वक्त करनी है कि पैसा आने की इंतजार ना करें। After the encashment of the cheque at the treasury. For public work department cheque see also article 78 account code volume 3। Starting में पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि तीन किताबों का आपस में इन्वॉल्वमेंट है, इन तीन किताबों के ऊपर आधारित है सारा का सारा पीडब्ल्यूडी का अकाउंट, चाहे वो कैश का है या स्टोर का है या टीएंडपी का है। आगे कहा 2.6 में all receipt disbursement and charges of whatever sort connected with the public service must be and no other may be shown in the cash book। के सारी की सारी प्राप्तियां, पेमेंटें और चार्जेस चाहे वो कैसे भी हैं जो कि पब्लिक सर्विस से कनेक्टेड हैं वो ही शामिल होंगी वो Cash Book में, दूसरी नहीं होंगी। Sufficient detail should be given in the column particular to admit the main point of each transaction being readily ascertained without reference to the detailed voucher। कि जो आपका Cash book में बॉडी कॉलम है जिसमें आप डिटेल दे रहे हो पर्टिकुलर की, पर्टिकुलर का कॉलम है उसमें आप डिटेल दे देंगे सारी कि ये पेमेंट किस चीज की है, ताकि कल को यदि तलाश करनी पड़े बिना वाउचर देखे हम कैश बुक से वो तलाश कर सकें। और 2.7 में क्या कहा, if a government employee who is not in charge of cash book, वो को गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो कि कैश बुक का इंचार्ज नहीं है, receive money on behalf of the government at exceptional time, विशेष परिस्थितियों में कई बार हो जाता है कि वो कैश बुक का तो इंचार्ज नहीं है लेकिन ड्यूटी लगा दी जाती है। कैसे कि कहीं कोई जो है किसी प्रकार का टेंडर आया है और वो टेंडर की अर्नेस्ट मनी वगैरह जो है ना वो इकट्ठी कर रहा है बैठा हुआ, उसको कह दिया किसी एसडीसी को या किसी डिप्टी सुप्रिंटेंडेंट को कह दिया या किसी असिस्टेंट को कह दिया कि लिए ठीक है भाई तुम अपना ये सारा का सारा पैसा on account of earnest money, tender money वगैरह इकट्ठा करिए, तो ये मामला उसके लिए है या किसी और अन्य कारण से, लेकिन कैश बुक का इंचार्ज नहीं तो वो क्या करेगा, he should not mix it up with the imprest or any other cash in his charge। यदि उसके पास कोई imprest का चार्ज है या एडवांस का चार्ज है तो वो उसमें मिक्स नहीं करेगा, उस अमाउंट को अलग रखेगा और क्या करेगा, पुट पे और रेमिट it, और उसको वो जमा कराएगा कहाँ, एट the earliest opportunity, जितना जल्दी हो सके, किसको, to the nearest government employee having a cash book, उस एम्प्लॉय को दे देगा जिस एम्प्लॉय के पास कैश बुक है। अर्थात जैसे इकट्ठा किया उसने जल्दी से जल्दी उसको सरकार की कैश बुक में जमा करवाने की कोशिश करेगा और डायरेक्ट टू the treasury या सीधा ट्रेजरी में जमा करा देगा, अपने पास उस कैश को नहीं रखेगा क्योंकि वो उसका दुरुपयोग कर सकता है, उसको वो गुम भी हो सकता है, मिसअप्रोप्रिएशन हो सकती है, इसलिए उस पर मनाही है। The acknowledgement of the treasury with an intimation of the full particular of the receipt including date of realization. और वहां के क्या करेगा वो जो भी वहां से उसकी रिसीट है, जो रियलाइजेशन है, उसकी इंटीमेशन तुरंत देगा किसको, should be forwarded immediately, forward कर देगा किसको तुरंत, to the next superior officer के साथ मैंने इतना पैसा इकट्ठा करा था, इतना मैंने बैंक में जमा करवा दिया, या मैंने फलां शख्स के पास, फलां ऑफिसर के पास जो कैश बुक थी उसकी कैश बुक में जमा करवा दिया। Having a cash book to enable him to make the necessary entries therein, ताकि वो उसमें आवश्यक एंट्री कर सके। The record of the transaction will be in correspondence and not in imprest or other cash account of the receiving officer. और वो जो ऑफिसर है रिसीव कर रहा है जो उसको वो इम्प्रेस्ट में नहीं शामिल करेगा और ना किसी और अकाउंट में शामिल करेगा। तो ये था दोस्तों कैश बुक में किस प्रकार हमने कैश बुक में क्या क्या करना है, किस प्रकार की ट्रांजैक्शन कैसे करनी है।
आगे कहा दोस्तों पेमेंट कैसे करनी है, तो पेमेंट का आगे प्रोसीजर है general principle and restriction relating to expenditure. इसमें वाउचर बनते हैं आपके। ये आपका Cash Book का रखरखाव था। और अब हम आगे करेंगे Cash Book की रेक्टिफिकेशन और बैलेंसिंग कैसे होती है, उसके बाद हम प्रैक्टिकल करेंगे दोस्तों। तो ये था हमारा आज का पिछले एपिसोड से नेक्स्ट सीरीज में कि Cash Book की ट्रांजैक्शन कैसे की जाती हैं। और आप, क्योंकि आपको अपने पेपर में रेफरेंस देने पड़ेंगे कि ये बात आप किस रूल के आधार पर कर रहे हैं, इसीलिए मैं वर्ड टू वर्ड रूल के पर आपके सामने व्याख्या करके बता रहा हूं दोस्तों। इसीलिए उम्मीद करता हूं आप मेरे वीडियो को पसंद कर रहे हो। और ये मैं आज फिर आपको जो है ना, ये आपके PWA 1 Cash Book का नमूना दिखा रहा हूं। ये फार्म नंबर 1 किसका है, अकाउंट कोड वॉल्यूम 3 का, चैप्टर 3 का, आर्टिकल 80 का। ये Cash Book है दोस्तों, जनरल Cash Book. और जो वो PFR वाला रेफरेंस आया था अभी थोड़ी देर पहले देखा था, वो कोलमनार का है। यहाँ स्टार्टिंग में होता डिवीजन Cash Book, जहां सब डिवीजन है वहां सब डिवीजन आ जाएगा। ये ऑफ का मतलब उस ऑफिसर का नाम, हेड ऑफ ऑफिस का, फॉर the month of किस महीने की है, और ये 2022 होगा अब आगे आने वाले समय में। फिर मैं आपको दोबारा बता रहा हूं कि ये 12 कॉलम में Cash Book होती है, 5 कॉलम इसके रिसीट साइड के और 7 कॉलम इसके पेमेंट साइड के। ये पेमेंट साइड के 7 कॉलम और ये 5 कॉलम रिसीट साइड के। इनको रिपीट करने की जरूरत नहीं, पिछले एपिसोड में मैंने बता दिया था आपको। आप थोड़ा बस आपको एक नमूना दोबारा दिखाना था। ये Cash Book है।
तो यहाँ पे दोस्तों हमारी Cash Book की जो है वो कैसे मेंटेन की जाती है, Cash Book rule के द्वारा जो प्रोविजन है उसकी हमने डिस्कशन किया। यहाँ हमारी थ्योरी खत्म होती है। यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक और शेयर अवश्य करें, और जो मेरे चैनल से अभी भी जुड़े हैं वो मेरे चैनल को बेल आइकन दबा करके सब्सक्राइब करें दोस्तों। और मैं आगे अगले एपिसोड में इसके प्रैक्टिकल के ऊपर Cash Book का प्रैक्टिकल का आपके सामने वीडियो ला रहा हूं, जिसमें मैं आपको पूरा अच्छी तरह से क्लियर करूंगा सारे फंडे कि कौन सी एंट्री Cash Book में पेमेंट साइड में किस कॉलम में की जाती है, कौन सी एंट्री Cash Book के रिसिप्ट साइड में किस कॉलम में की जाती है और कैसे की जाती है। ये सारा का सारा वर्णन जो हमारा अकाउंट कोड वॉल्यूम 3 के ऊपर आधारित है वो मैं आपको अपने अगले वीडियो में जल्दी पेश कर रहा हूँ। इन्हीं शब्दों के साथ दोस्तों नमस्कार।